कॉंग्रेस ने था राहुल गादी अमेरिका के तीन शहरों के अपनी यात्रा के दोरान सेन फ्रांसी को पहुचे जहां उन्होंने कैसा बयान दिया पीअप मोधी को लेकर जिससे हर कोई चका चौन रहे गया राहुल गादी प्रवासी भारतियों से बाचीत और अमेरिकी सांसतों से मुलाकात भी करेंगे बुद्वान को भारतियों को संबोधित करते विए राहुल गादी ने पीअप मोधी पर निशाना साधा कहा प्रदान मंत्री को अगर भगवान के साथ बिठा दिया जाये तो वो भगवान को भी समझाना शुरू कर देंगे सेन फ्रांसिकों में भारतियों को संबोधित करते विए राहुल गादी ने कहा देश में कुछ ऐसे लोग हैं जुने लगता है वो सब जानते हैं बलकि भगवान से ज्यादा जानते हैं वो भगवान के साथ बैठ सकते हैं उन्हें भी समझा सकते हैं राहुल गादी ने आगे कहा मुझे लगता है हमारे देश के प्रदान मंत्री उनमें से एक हैं मोधी जी को अगर भगवान के साथ बैठा दें, तो वो भगवान को समझाना शुरू कर देंगे, कि ब्रह्मान कैसे काम करता है, वो वैज्ञानी को विज्ञान के बारे में और इतिहासकार को इतिहास के बारे में भी समझा सकते हैं. So, we found that when everybody started working together, completely different type of energy started coming. And I noticed that the government tried everything. मतलब, जो भी उनमें ताकत थी, उन्होंने यातरा को रोखने में लगा दी. वी से उतार दिया. पुलीस को यूज़ किया. मगर कुछ काम नहीं कर रहा था. और जो यातरा का effect था, वो बढ़ता जा रहा था. यूँ हुआ, क्योंकि आप सबने हमारी मदद की. सिर्फ, not only in India, पारत जोड़ा हम एक अड़ बढ़ता जोड़ा है. ऑल रहतो है और लोग अधेफ्शि हतुई इउडिन नषोड तो एक इच वीधह दोडि ऋबबंग विलें पोड़्ा थिच्छ "' लोगाइजंड ताइटर् थिछ लोगड़ाईगा हैंट तब अगगषता दूब tom NOR में आंदिए लोगड़ाईट् इंट विट डिएड़िए य।ष फ्या लिए वार्ट निए निफ्रेश्ट एर्ट जाया रिर्फट्ट ए ली जाया है इसे लिए इस तो ब्रॉका इस तो पुम्लिकेटब थूर ए एंदों संदों संदों सिर्थेद्टबस्टित्ट्टि ई ली एंगेश्टित्ट उन्या हुआ इस पुर्साइड है that is the disease that we have a group of people in India who are absolutely convinced that they know everything. In fact, I think they think maybe they know even more than God. They could sit down with God and have a conversation and explain to Him, you know, about what is going on. And of course, our Prime Minister has one such specimen. I think if you sat Modiji down next to God, Modiji would start explaining to God how the universe works. Right? Yes, and God would get confused that what have I created? So, these are funny things, but really, this is what is going on. We have a group of people who understand everything. They can speak to scientists and explain science to them. They can speak to historians and explain history to them. They can explain warfare to the army, flying to the air force, whatever they want they can. and at the heart of it is mediocrity. That they actually don't understand anything. Because, because in life, you cannot understand anything if you are not ready to listen. There is something, I think the biggest lesson I learned from Bharat-Judho-Yatra that there is something to learn from everybody. Bharat-Judho-Yatra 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 is talking about